जय हिंद प्यारे साथियों, Mission vardi channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। मैं sushant rawat आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और एकदम मस्त होंगे। तो साथियों, आप सभी के लिए दो लाइनें। न पूछो कि मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफ़र का इरादा किया है, ना हारूंगा हौसला उम्र भर, ये मैंने खुद से वादा किया है। आप लोगों को भी खुद से वादा करना है कि मुझे मंजिल हासिल करनी ही करनी है। ठीक है साथियों। तो साथियों, हमारा चैप्टर चल रहा था क्रिया। क्रिया क्या होती है? किसी कार्य के करने या होने का बोध कराने वाले शब्द क्रिया कहलाते हैं। जैसे खाना, पीना, ये सभी शब्द क्या हैं? ये क्रिया शब्द होते हैं। ठीक है। तो साथियों, मैंने आप लोगों को बताया था कि कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, संरचना के आधार पर क्रिया के पांच भेद होते हैं। अच्छा, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद कौन-कौन से होते हैं? तो एक होता है अकर्मक, एक होता है सकर्मक। इन दोनों को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा था। ठीक है। अब साथियों, जो संरचना के आधार पर पांच भेद होते हैं, इनको भी हमने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा था। ये कौन-कौन से होते हैं? तो ये होते हैं संयुक्त क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, नाम धातु क्रिया और कृदंत क्रिया। इनको भी हमने बहुत ही अच्छी तरीके से किया। अब साथियों, जो हमारी क्रियाएं बची हैं वो हैं प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर क्रिया के तीन भेद होते हैं। एक होती है सामान्य क्रिया, एक होती है सहायक क्रिया और एक होती है सजातीय क्रिया। इनको आज हम पढ़ने वाले हैं और इनके अलावा जो भी क्रियाएं बचती हैं उनको भी हम देख लेंगे, जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी, उनको भी हम साथ ही साथ करते चलेंगे। आज ये पूरा चैप्टर हमारा क्रिया का ख़त्म हो जाएगा। और साथियों, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि मेरी क्लासेस बहुत दिन से नहीं आ रही थी। उसका एक कारण था कि मेरा लैपटॉप ख़राब हो गया था। कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स यार आ ही जाती हैं, कभी लैपटॉप ख़राब हो जाता है, कभी माइक की क्वालिटी ख़राब हो जाती है, कभी कुछ हो जाता है। ठीक है, लैपटॉप का स्क्रीनशॉट आप देख लीजिए, अभी सही होके आया है। ठीक है, चलिए साथियों, अब आप लोगों की क्लासेस कंटिन्यू आया करेंगी। अब आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। हमें भी दिख रहा है कि आपका कोर्स जल्दी से जल्दी कंप्लीट कराना है, क्योंकि भर्ती आने वाली है। अब साथियों, टाइम को वेस्ट ना करते हुए हम सबसे पहले पढ़ेंगे सहायक क्रिया। सहायक क्रिया क्या होती है? वह क्रिया जो मुख्य क्रिया की सहायता करती है उसको हम सहायक क्रिया कहते हैं। साथियों, इसको हम उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। साथियों, हमारा उदाहरण है यह खाता है। ठीक है, ये क्या है? एक पूरा सेंटेंस है, या इसको हम वाक्य भी बोलते हैं। इस वाक्य में आप लोग देख पा रहे होंगे कि यह इसमें क्या है, एक सर्वनाम शब्द है।
ठीक है, बाकी का जो पोर्शन बचा इसको हम क्या कहेंगे? क्रिया कहेंगे, ठीक है ना। अब साथियों इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे खाता जो शब्द है इसमें जो खा है वो क्या है? एक मूल धातु है, ठीक है। इस मूल धातु से एक क्रिया का निर्माण होता है, वो क्रिया होती है खाना, ठीक है। इस क्रिया को साथियों हम क्या कहेंगे? मुख्य क्रिया कहेंगे, समझ गए। और इस क्रिया की जो शब्द सहायता कर रहे हैं उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम सहायक क्रिया कहते हैं। जैसे ता है, ये क्या है? एक सहायक क्रिया हो जाएगा, ठीक है। तो इसी को साथियों हम सहायक क्रिया कहते हैं। आशा करता हूं साथियों आप लोग सहायक क्रिया को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब साथियों इसको हम दूसरे उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं। हम नहा रहे हैं, ये एक पूरा सेंटेंस दे रखा है। इस सेंटेंस में आप लोग देख पा रहे होंगे, इस वाक्य में आप लोग देख पा रहे होंगे कि हम क्या है, एक सर्वनाम है, ठीक है। और नहा इसमें क्या है, एक मूल धातु है। इसी से एक क्रिया का निर्माण होगा, नहाना, ठीक है। ये हमारी इसमें मुख्य क्रिया हो जाएगी, समझ गए। और रहे हैं इसमें क्या हो जाएगी, एक सहायक क्रिया हो जाएगी। अब आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि सहायक क्रिया क्या होती है। हालांकि एग्जाम में सहायक क्रिया से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है, पर फिर भी इसको हमने बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लिया है। अगर आगे क्वेश्चन आएगा तो आप लोग चुटकियों में ऐसे क्वेश्चनों को बहुत ही अच्छे तरीके से करके आएंगे। अब साथियों हम देख लेते हैं कि सामान्य क्रिया क्या होती है। ये क्रिया भी हमारी प्रयोग के आधार पर होती है, ठीक है। जब किसी क्रिया को पूरा होने में सिर्फ एक पद जरूरी हो, जब किसी क्रिया को पूरा होने में सिर्फ एक पद जरूरी हो तो उसको साथियों हम क्या उनसी क्रिया कहते हैं, सामान्य क्रिया कहते हैं। इसको साथियों हम उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं। हमारा पहला उदाहरण है रानी आई। इसमें साथियों आप लोग देख पा रहे होंगे एक पद है आई, इसी पद को हम क्या कहते हैं, क्रिया पद कहते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि इस पूरे सेंटेंस में एक ही क्रियापद का यूज हुआ है, और जब एक ही क्रियापद का यूज हो तो उस क्रिया को हम कौन सी क्रिया कहते हैं, सामान्य क्रिया कहते हैं, ठीक है ना। इसी प्रकार से साथियों हमारा दूसरा उदाहरण है विकास भागा। तो इसमें जो ये भागा शब्द है ये क्या है, एक क्रियापद है।
इस एक क्रियापद से ही पूरा सेंटेंस बन रहा है, ठीक है। तो जब एक क्रिया शब्द हो पूरे एक वाक्य में तो उस कंडीशन में कौन सी क्रिया होगी? सामान्य क्रिया होगी, ठीक है। अब आप लोग सामान्य क्रिया को बहुत ही अच्छी तरीके से पहचान सकते हैं। आशा करता हूं साथियों कि आप लोगों को सामान्य क्रिया बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अब साथियों हम देख लेते हैं सजातीय क्रिया को कि सजातीय क्रिया कौन सी होती है। जब एक ही क्रिया शब्द दो रूपों में लिखा हो, जब एक ही क्रिया शब्द दो रूपों में लिखा हो तो उसको साथियों हम क्या कहते हैं? सजातीय क्रिया कहते हैं। इसको हम उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं जिससे आप लोगों के अच्छे से समझ में आ जाए। हमारा पहला उदाहरण है हमने खाना खाया। इसमें साथियों आप लोग एक शब्द देख पा रहे होंगे खाना और एक शब्द देख पा रहे होंगे खाया। इन दोनों शब्दों में एक चीज़ कॉमन है। क्या कॉमन है? खा, ठीक है। खा मूल धातु से ये दोनों शब्दों का निर्माण हुआ है। जब ऐसी कंडीशन आप लोगों को देखने को मिले तो साथियों उसको हम क्या कहते हैं? सजातीय क्रिया कहते हैं, ठीक है। जब ऐसी कंडीशन हो तो इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे? सजातीय क्रिया कहेंगे। मतलब एक ही मूल धातु से दो शब्दों का निर्माण हो रहा हो तो उसको हम क्या कहेंगे? सजातीय क्रिया कहेंगे। ऐसे ही हमारा दूसरा उदाहरण है, भारतीय सेना ने लड़ाई लड़ी। आप लोग देख पा रहे होंगे कि लड़ाई और लड़ी दोनों एक ही मूल धातु से बन रहे हैं, ठीक है। लड़ मूल धातु से ही बना है लड़ाई और लड़ मूल धातु से ही बना है लड़ी, ठीक है ना। तो साथियों ये कौन सी क्रिया हो जाएगी? सजातीय क्रिया हो जाएगी, ठीक है। अब आप लोगों को सजातीय क्रिया पहचानने में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो साथियों ये थी हमारी प्रयोग के आधार पर तीन क्रियाएं, सहायक क्रिया, सामान्य क्रिया और सजातीय क्रिया। इनको हमने बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ लिया है। अब साथियों जो क्रियाएं रह गई हैं एक दो इम्पोर्टेंट, उनको भी हम देख लेते हैं। जैसे अनुकरणात्मक क्रिया, ये आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसमें कोई डेफिनेशन आप लोगों को याद नहीं करनी है, कुछ भी याद नहीं करना है, बस आप लोगों को इन शब्दों को याद रखना है। जैसे भिनभिनाना, हिनहिनाना, खटखटाना, झंझनाना, फड़फड़ाना, ये शब्द आप लोगों को दिखाई दें तो आप लोग बेझिझक कौन सी क्रिया लगा के आएंगे? अनुकरणात्मक क्रिया लगा के आएंगे, ठीक है।
अब साथियों हम देख लेते हैं कि रूढ़ क्रियाएं किन्हें कहते हैं और यौगिक क्रियाएं किन्हें कहते हैं। तो साथियों रूढ़ क्रियाएं कौन सी होती हैं? चलना, खाना, पीना, जागना, ये हमारी रूढ़ क्रियाएं होती हैं। इनका निर्माण कैसे किया जाता है? तो साथियों मूल धातु में ना प्रत्यय लगाकर रूढ़ क्रिया का निर्माण किया जाता है। जैसे चल एक क्या है, एक मूल धातु है, इसमें ना प्रत्यय लगाकर रूढ़ क्रिया बनाई गई है, ठीक है। ऐसे ही खा क्या है, एक मूल धातु है, इसमें भी ना प्रत्यय लगाकर एक रूढ़ क्रिया का निर्माण किया गया है। यही चीज़ साथियों जब मैंने चैप्टर स्टार्ट किया था तो मैंने आप लोगों को बताई थी कि हम जब मूल धातु में ना प्रत्यय लगाते हैं तो क्रिया का निर्माण होता है, ठीक है। या इसको हम क्रिया कह सकते हैं या इसको हम रूढ़ क्रिया कह सकते हैं। कहने का मतलब है जिन मूल धातु में ना प्रत्यय लगा हो, ठीक है, उसको हम रूढ़ क्रिया या क्रिया कहेंगे। इसी प्रकार से साथियों यौगिक क्रिया कौन सी होती हैं? जिनमें ना प्रत्यय नहीं लगा होता है, जिनमें ना प्रत्यय ना लगा हो, जैसे पढ़वाना, चलकर, पढ़ाना। इनमें आप लोग देख पा रहे होंगे कि ना प्रत्यय का यूज नहीं किया गया है, और जब ना प्रत्यय का यूज नहीं किया जाता है तो उनको साथियों हम कौन सी क्रिया कहते हैं? यौगिक क्रिया या कृदंत क्रिया कहते हैं, ठीक है। जैसे आप लोग देख सकते हैं पढ़वाना, पढ़वाना में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? वाना प्रत्यय लगा हुआ है। इसी प्रकार चलकर में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? कर प्रत्यय लगा हुआ है। ऐसे ही पढ़ाना में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? आना प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है। तो साथियों आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि अगर मूल धातु में ना प्रत्यय लगा हो तो उसको हम रूढ़ क्रिया कहेंगे, और अगर मूल धातु में ना प्रत्यय नहीं हो तो उसको हम यौगिक क्रिया कहेंगे, ठीक है, चाहे वो कोई सी भी क्रिया हो। तो साथियों क्रिया चैप्टर में बस इतना ही था। क्रिया चैप्टर आप लोगों का बिल्कुल फिनिश हो चुका है। मिलते हैं साथियों आप लोगों से एक नई क्लास में एक नई चैप्टर के साथ। अगर आप लोगों को video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।